Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही सुंदर Border Design. फ्रेंड्स, इसको ईचक दाना बॉर्डर भी बोलते हैं, दानेदार बॉर्डर भी बोलते हैं। तो ये बॉर्डर बहुत सुंदर बन के आता है और मेरे बहुत सारे व्यूवर्स की फरमाइश थी कि ये दोबारा इसको अच्छी तरह से और भी बुन के बताया जाए। जो बिगनर लेवल के लोग हैं उनको अच्छी तरह से ये समझ में नहीं आ रहा था। मैंने कई वीडियोज़ में ये बताया भी है। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने बहुत अच्छी तरह से इसको एक्सप्लेन किया है बॉर्डर को। बिगनर लेवल के लोग भी इसको बहुत इजीली बुन लेंगे। इंस्ट्रक्शन अच्छी तरह से फॉलो करें। और बिगनर लेवल के जो लोग हैं वो पहले इतने ही फंदों पे ये Border Design डाल के देखें, फिर वो अपने sweater या आ, किसी और पे प्रोजेक्ट पे ये डालें। और फ्रेंड्स, इसकी एक खासियत है बॉर्डर की, ये फ्लेक्सिबल नहीं होता है। ये आप जितने फंदे डालोगे उतना ही बन के आएगा। बाकी जैसे दो उल्टे दो सीधे फंदों का फ्लेक्सिबल होता है या एक उल्टे एक सीधे फंदे का फ्लेक्सिबल होता है, ये बॉर्डर फ्लेक्सिबल नहीं होता है। तो इसमें आप जो आम बॉर्डर में आप फंदे डालते हैं उसमें से पाँच छः फंदे आप कम डालेंगे तो बढ़िया रहेगा। फिर ऊपर जाके फंदे बढ़ाएंगे तो शेप अच्छी आएगी। तो ये ये फ्लेक्सिबल नहीं है, ये ऐसे जैसे आपका पैटर्न बन के आता है वैसे ये सीधा का सीधा बन के आता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बुनना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए लिए है मैंने सोलह फंदे। इसमें फंदों की कोई भी बाउंडेशन नहीं है कि आपको मल्टीपल लेने हैं या आपको इवन नंबर लेना है या आपको ओड नंबर लेना है, तो आप किसी भी नंबर के इसमें फंदे ले सकते हैं। तो मैंने सोलह फंदे लिए हैं। जो बिगनर लोग हैं ये इतने ही फंदे लेके एक बार इसको बुन के ज़रूर देखें, तभी वो अच्छी तरह से कर पाएंगे। और फ्रेंड्स, ये इसकी राइट साइड है, सीधी साइड है और इसकी फर्स्ट रो है। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ, देखिए कैसे करेंगे। मैं इसको पहला फंदा जो है सीधे से इसकी शुरुआत करने लगी हूँ। ये देखिए ऐसे एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा, बस ऐसे ही आप इसको बुनते जाएंगे पहली रो को। एक फंदा सीधा, मैंने यहाँ पे जो बुना है देखिए सीधे फंदे से मैंने इसकी शुरुआत की है। सीधा उल्टा सीधा उल्टा, देखिए ऐसे बुनते जाएंगे आप। जैसे आप सीधे और उल्टे का बॉर्डर बुनते हैं वैसे ही पहली सिलाई आप बनाएंगे, पर कुछ चीज़ों का आपको इसमें ध्यान रखना है ताकि आपका बॉर्डर गलत ना हो जाए। तो ये मैं सिलाई आपको पूरी ही बुन के दिखाऊंगी ताकि आपको इजी रहे। बिगनर लेवल के लोगों के लिए इजी रहेगा ये, नहीं तो बहुत सारे कमेंट्स आते हैं उनको इस बॉर्डर का पता नहीं चलता है कैसे बनाएं।
तो ये देखिए, एक सीधा और एक उल्टे का हम ये सिलाई करेंगे। ये देखिए, उल्टा, सीधा, उल्टा और ये सीधा आ गया। और लास्ट में फ्रेंड्स इसका ये ध्यान रखिए, ये सीधा आ गया और लास्ट में इसका ये फंदा उल्टा आ रहा है। देखिए ऐसे लास्ट का फंदा आपका जो आएगा वो उल्टा यहाँ पे आया है तो आपको उधर भी उल्टे से ही स्टार्ट करना है। देखिए यहाँ पे उल्टा फंदा आया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये सीधा आएगा तो आप उधर से सीधा बुनना शुरू करेंगे, पहला फंदा सीधा बुनेंगे। यहाँ पे उल्टा आया है तो अब आप ध्यान से देखिए इसकी लास्ट हमने उल्टे फंदे से की है, तो यहीं से हम इसको पलटेंगे और इसकी रॉन्ग साइड में आएंगे। तो अब यहाँ से सेकंड रो है इसकी, ये देखिए यहाँ हमने इधर उल्टे से इसकी एंडिंग की है तो यहाँ से फिर से उल्टे से ही इसकी शुरुआत करेंगे। ये आपको ध्यान में रखना है, तभी आपका ये बॉर्डर सही आएगा। उल्टे से शुरुआत करेंगे और यहाँ पे फिर आप वैसे ही बुनते जाइए, अगला सीधा फिर उल्टा। जो बिगनर लेवल के लोग हैं पहले थोड़ा सा बॉर्डर बना के देखें, तभी उनको इसका असली लॉजिक पता चलेगा कि ये कैसे आएगा। देखिए ऐसे जितने फंदे मैंने डाले हैं उतने फंदों पे ये बना के देखेंगे तो आप इजीली इसको बना पाएंगे। और ये सिर्फ दो सिलाइयों का बॉर्डर है, ज़्यादा इसमें वो नहीं है। दो सिलाइयाँ आपको बार-बार रिपीट करनी है। अब मैं यहाँ से फिर से आपको ये सीधी पूरी ये सिलाई जो है पूरी बुन के दिखा रही हूँ रॉन्ग साइड वाली, ताकि आप इजीली इसको बना लें। ये देखिए ऐसे ये आया हमारा उल्टा फंदा और लास्ट में फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें आया है आपका सीधा फंदा। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि आपका ये दाने दाने बॉर्डर के आने स्टार्ट हो गए हैं। तो आपका फंदा दूसरा एक दूसरे पे आना चाहिए तभी आपके जो आएंगे। और जो बिगनर लेवल के लोग हैं वो सिर्फ जैसे मैंने बताया है वैसे ही इन फंदों को बुने तो उनका इजीली ये आ जाएगा। अब मैं ये आपको क्या करना है कि ये रो वन राइट साइड वाली और रो टू रॉन्ग साइड वाली ये इसमें रिपीट करते जाना है तो आपका बॉर्डर आगे आगे चलता जाएगा। तो यहाँ पे एक बार देखिए आप, मैंने सीधे पे ख़त्म किया है, लास्ट फंदा मैंने सीधा बुना है। तो अब फिर से हम रो वन राइट साइड में जब रिपीट करेंगे तो हमारा जो हमने सीधे फंदे पे ख़त्म किया है तो यहाँ से सीधे फंदे से ही इसकी शुरुआत करेंगे। देखिए ऐसे, बस ऐसे ही करते हुए ये बॉर्डर आपका आगे आगे बनता जाएगा। बस आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है बिगनर लेवल के लोगों को, जैसे जैसे मैंने आपको फंदे बुनने बताए हैं वैसे ही आपको फंदे बुनने हैं। तो ये मैं थोड़ा सा बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें थोड़ी सी सिलाइयाँ और बुनी हैं, आप देख सकते हैं बॉर्डर की लुक बहुत बढ़िया बन के आ गया है। और ये हर एक कलर पे बॉर्डर बहुत जचता है और बहुत ही फेमस बॉर्डर है, बहुत सुंदर लगता है। तो अब आप भी बनाइए। और, और फ्रेंड्स, जो मैंने इंस्ट्रक्शंस इसमें दी हैं उसको अच्छी तरह से फॉलो कीजिए। अगर आप बिगिनर हैं तो इतने ही फंदे डाल के जितने मैंने बताए हैं, जैसे जैसे मैंने बुना है वैसे वैसे बुनिए तो आपका बहुत सुंदर बॉर्डर बन के आ जाएगा। अब आप इजीली इसको बना लेंगे। अब आप भी बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.